हसे लिजा स्दुटेंट्स आज हम एक्सरसाइज के कुछ किस्चनों को देखेंगे कि किस प्रकार से आपको उनको रीजन देना होता है जैसे आपका किस्चन है कि गैप जो है किसी भी चीज में अगर जाती है तो उसको कमप्लीटली फिल्ड कर देती है उसका रीजन क्या है है पर हमके जो force of attraction होता है वो बिल्कुल ना के ब्राबर होता है इसलिए वो क्या गरते हैं डूटु दिस दप particles of gas are continuously motion वो एक moving speed जो होती है उनकी काफी हाई हो जाती है continuous motion में रहते हैं force of attraction particles के बीच में है नहीं और high kinetic energy है इसलिए वो जिस भी बरतन में जाएंगे उसको completely field कर देते हैं वो ही कारण होता कि तो अगला हम question डालते हैं कि वो pressure डालते हैं जिसमें भी यह gas eject pressure on the wall आप गुबहरा फैलाते हो गुबहरे में हम क्या करें एर ही तो डाल रहे हैं एर डालते हैं गुबहरा फूल रहा है चारों तरफ एक जैसा तो क्या हो रहा है वही same things कि इनके अंदर हाई kinetic energy है minimum force of attraction है तो वो इतनी speedly move करते हैं और एक दूसरे से टकराते रहते हैं आपस में टकराते हैं साथ ही वो जिस भी बरतन में जिस भी जैसे हम अभी एक बैलून का एक्जामपल लिया है तो बैलून से वो टकराते रहते हैं और जब उसकी दिवारों से टकराएंगे तो उसके उपर वो प्रेसर डालते हैं इसलिए वी कैन से डैट गैसी एक्जेक्ट प्रेसर ओंदा कंटेनर ड्यू टू इट्स पार्टिकल्स हाइग काइनेट आप एक पैन का भी सोच सकते हो कि वाई एक पैन इच सोलीड अब तो सोलीड की प्रोपर्टी हैं फिक से फिक्स वोल्यूम कैन नोट वी कंप्रेस्ट इजीली इटीच हाड कैन नोट फ्लो इतनी सारी चीजे हैं तो हम उन में से दो चार एक्जामपल सेट करके हम कह सकते है हैं दू तो इस प्रोपर्टीज वी कैन से डैट दा ऊड़न टेबल और यह पैन और चेयर यह सारे क्या हैं सोलीड है सेकिंड तिंग अगला देखिया हम एक रिजन वाई कैन एजीली मूव आर हैंड इन एयर बट डू दा सेम थ्रो एस सोलीड ब्लोक औफ वी नीडे और यह क्या करें कि अगर हमें इस सोलीड को तोड़ना है या आप नीचे जो वूडन टेबल है वी नीड एक क्राटे एक्सपर्ट जो एयर में से हम हाथ इदर से उदर हिला रहे हैं इसका कारण क्या है कि फोर्स ओफ अट्रेक्शन बिट्विन दा पार्टिकल्स ओफ एयर इस नेगलेबल ना के बराबर है उसको हम आसानी से तोड़ पा रहे हैं बट दा फोर्स ओफ अट्रेक्शन इन सोलीड बहुत ज़्यादा होता है मैक्सिमम होता है दे आर सो क्लोज टो इच अदर वी आर अनेबल टो ब्रेक डाउन दा फोर्स ओफ अट्रेक्शन अगर हम उ कितनी फोर्स अप्लाई करनी पड़ेगी वो तभी टूट पाएंगे यदि हम उनकी फोर्स ओफ अट्रेक्शन को तोड़ पाते हैं और ये कराटे एक्सपर्ट को पता होता है कि कितनी फोर्स ओफ फोर्स लगानी है सोलीड की फोर्स ओफ अट्रेक्शन को तोड़ने के लि है एक और क्यूस्टिन देखते हैं हम यहां पर लिक्वीड जनरली हैव लो डेंस्टी एज कंपेर तो सॉलिड बट यू मस्ट हैव अब्ज़र्ड दैट आइस फ्लॉट्स ओन वाटर फाइंड आउट भाई हम कहते हैं कि सॉलिड की डेंस्टी सबसे जादा होती है परन्तु तो इस केस में क्या हो रहा है कि आइस इस सॉलिड बट इट कैन फ्लॉट ओन वाटर इजी ली वाई अब हो क्या रहा है कि जब आइस का फोर्मेशन होता है जब फ्रीजिंग हो रही होती है आइस बनती है वाटर के फ्रीज होने से और जब वाटर फ्रीज होता है आइस बन हो जाती है सम एंप्टी स्पेस बनते हैं जब वाटर फ्रीज होने लगता है तो उसके अंदर एयर ट्रैप हो जाती है और ड्यू ट्रैपिंग ओफ एयर तोटल डेंस्टी ओफ डेट आइस ब्लोग विकम्स लेस्ट देन वाटर वाटर से बरबनी तो उसकी डेंस्टी लगब अगलेगग बढ़र बडब उसके अंदर खाली सपेस होने के कारण से एयर ट्रैप होगी और एयर की डेंस्टी water से काफी कम होती है और एयर ट्रैपिंग होने के कारण जो डेंस्टी हो रही है कम उसी के कारण जो आइस है वो वाटर के ऊपर फ्लोट कर पारती है अदरवाई ये पुसी बन ने ये लियर